Welcome to the SSG coaching. आज हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ हिस्ट्री के टॉपिक्स। हिस्ट्री में जनरली सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पुट अप किए जाते हैं मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से, आधुनिक इतिहास से। प्राचीन इतिहास से भी कुछ क्वेश्चन रहते हैं, लेकिन सबसे कम वेटेज रहता है मध्यकालीन इतिहास का। लेकिन मध्यकालीन इतिहास में ऐसे ट्रिकी क्वेश्चंस आ जाते हैं कि जो हमें ना पढ़ने के कारण भूल जाते हैं और हम छोड़ देते हैं उन क्वेश्चंस को। इस वजह से हमारे आंसर्स उसमें कम हो जाते हैं और उसकी वजह से सिलेक्शन भी थोड़ा अफेक्टेड होता है। तो सभी लोग ऑनलाइन आ चुके हैं। सुगन चंद्रा, आशु ऋषि, मोहित कटारिया, महेश यादव, पंकज कुमार, सत्येंद्र कुमार, गौरव राजपूत, सनत मिश्रा, सभी को गुड मॉर्निंग। आप सभी की मॉर्निंग अच्छी हो। हम लोग आज अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं मध्यकालीन इतिहास में Delhi Sultanate. मध्यकालीन इतिहास हर्षवर्धन की मृत्यु से प्रारंभ होता है 647, छः सौ सैंतालीस ईस्वी से प्रारंभ होता है और फिर भारत में राजपूत काल का जन्म होता है। चौहान, चंदेल, राष्ट्रकूट, परमार, प्रतिहार, इन सब राजवंशों का उदय होता है। राजपूत राजवंश जन्म लेते हैं और राजपूतों में कभी एकता नहीं रही, एकता का ह्रास रहा, जिस वजह से मुस्लिमों ने भारत पर आक्रमण किए और फिर भारत में मुस्लिम इतिहास का प्रारंभ होता है। प्रारंभ में जितने भी मुस्लिम शासकों ने भारत पर शासन किया, वो सब जितने भी प्रारंभिक मुस्लिम शासकों ने भारत पर आक्रमण किए वो सब अरब से आए थे, अरबिक मुस्लिम्स थे। उन्होंने कभी भी भारत पर शासन नहीं किया। लेकिन भारत पर शासन करने वाले जो मुस्लिम्स थे वो सब तुर्की मुसलमान थे, तुर्क से भारत आए थे, टर्की से भारत आए थे। और जितने भी मुस्लिम शासक थे वो सब सुन्नी मुस्लिम संप्रदाय से बिलोंग करते थे ज़्यादातर। भारत में पहली बार मोहम्मद गौरी, जो एक सबसे पहला तुर्क शासक माना जाता है, उसने भारत पर शासन करना प्रारंभ किया। तराइन के युद्ध में ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान ने उसको हरा दिया। फिर तत्पश्चात ग्यारह सौ बानवे में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया और दिल्ली पर कब्जा जमा लिया और यहीं से मुस्लिम शासन की नींव प्रारंभ हुई। उसका कोई भी वंशज नहीं था, कोई भी उसका पुत्र नहीं था मोहम्मद गौरी का। इस वजह से वो अपने साथ बहुत सारे अपने गुलामों को लाया था और बारह सौ छः में मोहम्मद गौरी की मृत्यु हो गई थट्टा नामक स्थान पर, जिस वजह से 1206 में उसकी मृत्यु हो जाने पर उसके जो तीन साथी थे, तीन गुलाम थे, नासिरुद्दीन कुबाचा, ताजुद्दीन इल्दुज और कुतुबुद्दीन ऐबक, इन तीनों में आपसी संघर्ष हुआ और इन तीनों के आपसी संघर्ष में कुतुबुद्दीन ऐबक की विजय हुई और कुतुबुद्दीन ऐबक Delhi का पहला शासक बनता है। और यहीं से मध्यकालीन इतिहास का पहला काल शुरू होता है, जिसे Delhi Sultanate कहा जाता है। मध्यकालीन इतिहास को दो भागों में बांटा जाता है, Delhi Sultanate, Delhi Sultanate और मुगलकालीन इतिहास। तो ये दो भागों में पहली बार हम लोग मध्यकालीन इतिहास को बांटते हैं। हम लोग यहाँ पर आज डिस्कस करने आए हैं Delhi Sultanate के बारे में। Delhi Sultanate में कई सारे वंश आए। सबसे पहला वंश था गुलाम वंश, स्लेव डायनेस्टी। गुलाम वंश 1206 ईस्वी से 1290 ईस्वी तक पाया जाता है। गुलाम वंश को गुलाम वंश इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके जितने भी शासक हुए वो सब स्वतंत्र माता-पिता की संतानें थीं। इनका अपने राजा से कोई संबंध नहीं था। स्वतंत्र माता-पिता की संतानें होने के कारण इसे तुर्की भाषा में Mamluk भी कहा जाता है, इसीलिए इसे Mamluk वंश भी कहते हैं। Mamluk वंश के नाम से भी गुलाम वंश को जाना जाता है। उसका कारण यह है कि इस वंश में सभी के सभी स्वतंत्र माता-पिता की संतानें मानी जाती थीं, सभी के सभी उस राजा के गुलाम हुआ करते थे, इस वजह से इसे गुलाम वंश कहा। एक इतिहासकार हैं अजीज़ अहमद। अजीज़ अहमद इसे गुलाम वंश या Mamluk वंश कहने की बजाय प्रारंभिक तुर्की शासक नाम का वंश ना एक नाम नया धा, नाम धारण करते हैं। प्रारंभिक तुर्की शासक, इनिशियल टर्किश रूलर, उन्होंने इसलिए कहा कि इस वंश के जितने भी शासक थे काफ़ी ज़्यादा प्रभावशाली शासक थे। उन्होंने भारत में एक सुदृढ़ मुस्लिम समाज की स्थापना की, एक भारत को विलय, एक भारत को पूर्ण रूप से विजित किया और ये सभी के सभी भारत के सबसे पहले राजवंश के रूप में जाने जाते हैं, इसीलिए प्रारंभिक थे और सभी के सभी तुर्की से बिलोंग करते थे, इसलिए तुर्की शासक थे, इसीलिए अजीज़ अहमद ने इसे प्रारंभिक तुर्की शासक का नाम दिया है। जबकि हबीबुल्ला जो इतिहासकार हैं, हबीबुल्ला ने इसे Mamluk वंश कहा है। तो इस तरीके से गुलाम वंश के कई नाम मिलते हैं, स्लेव डायनेस्टी के कई नाम मिलते हैं। गुलाम वंश का संस्थापक माना जाता है कुतुबुद्दीन ऐबक को। कुतुबुद्दीन ऐबक मोहम्मद गौरी का मोहम्मद गौरी का गुलाम था। इसका शासनकाल मात्र चार वर्षों का रहा, 1206 से 1210 ईस्वी तक इसका शासनकाल रहा। ताजुद्दीन इल्दुज और नासिरुद्दीन कुबाचा को इसने हरा करके ये साम्राज्य जीता था। गौरी का कोई भी उत्तराधिकारी नहीं था, परंतु बाद में जब गौरी का एक नया उत्तराधिकारी गौरी जो गजनी के पास एक स्टेट हुआ करता था, वहाँ पर जब नया एक सुल्तान बना तो उसने स्वतंत्र रूप से कुतुबुद्दीन ऐबक को 1208 में सुल्तान घोषित किया। ये पहला मुस्लिम शासक था जिसने भारत पर शासन करना प्रारंभ किया स्वतंत्र रूप से, लेकिन इसने कभी भी अपने आप को सुल्तान घोषित नहीं किया। ये अपने आप को मलिक या सिपह सालार के रूप में एड्रेस करता रहा। ये अपने आप को मोहम्मद गौरी के गुलाम के रूप में एड्रेस करता रहा। मलिक या सिपह सालार की उपाधि उसने धारण की। कभी भी अपने आप को उसने सुल्तान नहीं कहा, लेकिन गौरी के वंशज ने इसको सुल्तान की उपाधि दी 1208 में। इस प्रकार से अब ये भारत पर शासन करना प्रारंभ करने लगा। ये बहुत ही ज़्यादा काइंड, बहुत ही दयालु, नम्र शासक माना जाता है। इसने अपनी राजधानी बनाया लाहौर को। लाहौर से ही ये शासन करता रहा। लाहौर की जनता से बहुत ज़्यादा स्नेह रखता था, बहुत ज़्यादा लगाव रखता था। ये जब भी कोई नया युद्ध जीत करके आता था तो लाहौर की जनता में एक एक लाख मोहरे बांटता था। एक एक लाख मोहरे बांटने के कारण लाहौर की जनता ने इसे लाख बख्श का उपाधि दिया। लाख बख्श के टाइटल के रूप में भी इसे जाना जाता है। क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि लाख बख्श की उपाधि इनमें से किस शासक को दी गई थी, तो इसका सही आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। यहाँ कुतुबुद्दीन ऐबक जो था बहुत ही ज़्यादा धार्मिक प्रवृत्ति का भी था। खाली समय में ये कुरान की नकल किया करता था, कुरान की आयतें लिखा करता था। इसके गुरु थे जिनका नाम था कुतुबुद्दीन, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी।
ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनका ये बहुत रिगार्ड करता था, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता था। वो उनकी मृत्यु हो गई ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की, तो उनकी याद में कुतुबुद्दीन ऐबक ने Delhi में कुतुब मीनार का निर्माण कार्य शुरू कराया। कुतुब मीनार जो Delhi में बनाई गई है, ये कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाना शुरू की थी, लेकिन अपने नाम पर नहीं की थी। ये उसके धार्मिक गुरु थे जिनका नाम था ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, इनके नाम पर इसने ये इमारत बनवाना शुरू किया। कुतुब मीनार में पांच मंजिलें हैं, नीचे की दो मंजिलें ही ये बनवा पाया था और फिर 1210 में इसकी मृत्यु हो गई। दो साल बाद इसकी मृत्यु हो गई थी और फिर इसका कार्य, कुतुब मीनार का कार्य इल्तुतमिश ने पूरा करवाया। तो भारत की पहली मस्जिद भी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा ही बनवाई गई थी, कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद। ये भारत की पहली मस्जिद है, Delhi के निकट इसे बनवाया गया था। ये भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही बनवाई थी। अजमेर में जो ख्वाजा गरीब नवाज़ की मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है, उस दरगाह के आगे अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक एक और मस्जिद है। अढ़ाई दिन का झोपड़ा भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही बनवाया था। कुतुबुद्दीन ऐबक काफ़ी ज़्यादा धार्मिक प्रवृत्ति का था। वो वहाँ जियारत करने के लिए गया मोइनुद्दीन चिश्ती की और वहाँ उस जगह पर कुछ देर रहा, अढ़ाई दिन मतलब टू एंड हाफ दिन रहा और इस वजह से उसने उस जगह को अढ़ाई दिन का झोपड़ा नाम दे दिया और इस तरीके से एक नई मस्जिद का भी निर्माण हो गया। 1210 में कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर में चौगान खेल रहा था। चौगान जिसे आजकल पोलो कहा जाता है, घोड़े के ऊपर बैठ करके एक हॉकी जैसी बड़ी सी स्टिक होती है, उस स्टिक से बॉल को हिट करते हैं और इस तरीके से ये चौगान, ये पोलो खेला जाता है। तो ये खेल खेल रहा था, अचानक वो घोड़े से गिर पड़ा। घोड़े से गिरने के कारण घोड़ा, घोड़ा उसके ऊपर से गुजर गया और वो दुनिया से गुजर गया। इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है कि घोड़े से गिर करके किस शासक की मृत्यु हुई या चौगान खेलते समय किस शासक की मृत्यु हुई, तो इसका आंसर है कुतुबुद्दीन ऐबक। 1210 में कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो गई। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु हो जाने के बाद उसका पुत्र अगला शासक बनाया जाता है जिसका नाम था आराम शाह।
लेकिन जैसा कि नाम से ही लग रहा है, आराम शाह काफ़ी ज़्यादा आराम पसंद था, जिसकी वजह से Delhi की जनता ने ही उसे हटा दिया। और Delhi की जनता के अलावा कुतुबुद्दीन ऐबक का एक बहुत ही बड़ा सिपह सालार था जिसका नाम था इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने ही उसको अपने पद से हटा दिया आराम शाह को, और 1211 में अपने आप को उसने नया शासक घोषित किया। और इस तरीके से कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद गुलाम वंश का अगला महत्वपूर्ण शासक आता है जिसका नाम था इल्तुतमिश। इल्तुतमिश तुर्की मुसलमान था। ये तुर्की के इल्बरी कबीले से बिलोंग करता था, इल्बरी जनजाति से संबंधित था। गौरी, मोहम्मद गौरी शम्सबनी कबीले से संबंधित था। इल्तुतमिश इल्बरी कबीले से संबंधित था। तो अलग-अलग कबीले हुआ करते थे तुर्की में, और इन अलग-अलग कबीलों के जो शासक हुआ करते थे वो भारत पर शासन कर रहे थे। तो ये इल्बरी कबीले का तुर्क हुआ करता था इल्तुतमिश। इल्तुतमिश को कुतुबुद्दीन ऐबक ने बदायूं का सूबेदार बनाया, और बदायूं का सूबेदार बनाने के बाद इल्तुतमिश ने वहाँ पर होने वाले विद्रोहों को समाप्त किया, और इस कारण से कुतुबुद्दीन ऐबक उससे बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुआ, बहुत ज़्यादा खुश हुआ, और उसने अपनी पुत्री का निकाह भी इससे कर दिया। तो इस तरीके से इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम भी था और उसका दामाद भी था। इल्तुतमिश के कार्यकौशल को देख करके कुतुबुद्दीन ऐबक काफ़ी ज़्यादा प्रभावित था, और इसी वजह से वो चाहता भी था कि इल्तुतमिश ही उसका उत्तराधिकारी बने। परंतु आराम शाह जो उसका लीगल उसका पुत्र था, तो उसने ही अपने आप को सुल्तान घोषित किया। लेकिन अभी तक वो इतना ज़्यादा प्रभावशाली नहीं हो पाया था, और कुछ ही समय के बाद उसकी, उसको पदच्युत कर दिया गया, उसको उसके पद से हटा दिया गया और इल्तुतमिश अगला शासक बना। इल्तुतमिश को माना जाता है कि वो भारत का पहला मुस्लिम शासक था जिसने खुद को सुल्तान घोषित किया, स्वयं को सुल्तान घोषित किया। वो पहला सुल्तान माना जाता है भारतीय मध्यकालीन इतिहास का। उसने अपने शासनकाल को और ज़्यादा सुचारू रूप से चलाने के लिए और अच्छी तरीके से चलाने के लिए 40 तुर्की सरदारों का एक समूह बनाया, एक ग्रुप बनाया। 40 तुर्की सरदारों के समूह को तुर्कान चालीसा, तुर्कान चालीसा या चहलगानी भी कहा जाता है। तुर्कान चालीसा या चहलगानी चालीस तुर्की सरदारों का एक समूह हुआ करता था जो अलग-अलग जगहों पर जाकर के अलग-अलग जगहों पर रहते थे और वहाँ की सूचना इल्तुतमिश को दिया करते थे। इस तरीके से हर जगह का कार्य सुचारू रूप से चल सके, ये तुर्कान चालीसा की स्थापना की गई। उसके समय तक जब तक इल्तुतमिश जीवित रहा तब तक तो तुर्कान चालीसा, तुर्कान चहलगानी बहुत अच्छा कार्य करती थी, बहुत अच्छा संचालन कर रही थी, परंतु जब इल्तुतमिश की मृत्यु हुई, इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाने के बाद चहलगानी या चालीसा ने किंग मेकर का रोल प्ले करना शुरू कर दिया। वो जिसको चाहती थी उसको राजा बनाती थी, जिसको चाहती थी उसको उसके पद से हटा दिया करती थी। इस तरीके से इल्तुतमिश की कुछ गलतियों में से एक गलती चालीसा का निर्माण करना भी था, चहलगानी की स्थापना करना भी माना जाता है। इसके अतिरिक्त उसने नए सिक्कों का प्रचलन प्रारंभ किया। ये जो नए सिक्के थे, वैसे तो वो तुर्की शासक था, लेकिन उसने शुद्ध अरबी सिक्के चलाए थे। ये जो शुद्ध अरबी सिक्के थे, चांदी का सिक्का, चांदी का सिक्का टंका के नाम से जाना जाता था और तांबे का सिक्का जीतल के नाम से जाना जाता था। तो ये टंका और जीतल नाम के शुद्ध अरबी सिक्के चलाने वाला शासक इल्तुतमिश को माना जाता है। इसके अतिरिक्त इल्तुतमिश ने भूमि सुधार के लिए एक व्यवस्था प्रारंभ की जिसे इक्तादारी व्यवस्था कहा जाता है। एकता व्यवस्था कहा जाता है। बहुत सारी व्यवस्थाएं भूमि सुधार के लिए इतिहास में जानी जाती हैं, जैसे जमींदारी, जागीरदारी, रैयतवाड़ी, मनसबदारी, महलवाड़ी, बहुत सारी भूमि सुधार की व्यवस्थाएं हैं। इनमें से सबसे प्रारंभ में जो भारत के मध्यकालीन इतिहास में नाम मिलता है वो एकता व्यवस्था का मिलता है। एकता व्यवस्था का प्रारंभ इल्तुतमिश ने किया था। इसमें उसने कुछ गांवों को, जैसे मान लीजिए कि ये पूरा एक बड़ा सा जिला है और इस बड़े से ज़िले के ये पूरा मान लीजिए उसका एक प्रांत है इल्तुतमिश का, इस प्रांत में कुछ जिलों को उसने एकता घोषित कर दिया, तो ये एकता कहलाने लगे ये सारे गांव। और इसके बाहर जो एकता नहीं थे, जो गांव एकता में नहीं आते थे, वो क्षेत्र कहलाता था खालिसा।
और इस तरीके से उसने जिस जो प्रांत जो जगह इक्ता के अंतर्गत आती थी उनमें से एक व्यक्ति को उसने इक्तादार घोषित किया और इक्तादार बना करके उसने उन लोगों से लगान वसूलना शुरू किया, उन उन लोगों से उसने आ, कर लेना प्रारंभ किया। और इस तरीके से यहाँ पर जो कर लेते थे वो इक्तादार कहलाते थे, जबकि जो सुल्तान होता था वो खुद खालिसा से कर लिया करता था। वहाँ पर कोई भी इक्तादार या कोई भी मध्यस्थ कर, मध्यस्थता करने वाला मीडिएटर नहीं हुआ करता था। तो ये इक्ता व्यवस्था की शुरुआत इल्तुतमिश के द्वारा की गई। इल्तुतमिश बहुत ही प्रभावशाली शासक माना जाता है अपने समय का। 1221 में ख्वारिज्म एक स्टेट हुआ करता था। मिडिल ईस्ट में, मध्य पूर्व में एक राज्य हुआ करता था जिसका नाम था ख्वारिज्म। ख्वारिज्म का शासक था जलालुद्दीन मंगबर्नी। मंगबर्नी की लड़ाई मंगोल शासक चंगेज खान से चल रही थी। मंगबर्नी को चंगेज खान ने हरा दिया। देखिए, मध्यकालीन इतिहास में दो बहुत बड़े इंटरनेशनल रिनाउंड पर्सन्स हैं जिनसे दुनिया थर-थर कांपती थी। एक चंगेज़ खान, चंगेज़ खान मंगोल वंश का था, जबकि दूसरा था तैमूर, तैमूर तुर्क वंश का था। ये दोनों बहुत ही ज़्यादा बड़े अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाने माने नाम माने जाते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि चंगेज़ खान के समय भारत का शासक कौन हुआ करता था? तो चंगेज़ खान के समय भारत का शासक हुआ करता था इल्तुतमिश। चंगेज़ खान ने मंगबर्नी को, जो कि ख्वारिज्म का शासक था, उसको हरा दिया। मंगबर्नी भाग करके भारत आया और भारत आकर के उसने इल्तुतमिश से पनाह मांगी, इल्तुतमिश से शरण मांगी। इल्तुतमिश ने उसको शरण देने से मना कर दिया और उसे वापस उसके देश ख्वारिज्म भेज दिया। और वो ये जो एक्शन है ये ये बताता है कि वो बहुत ही ज़्यादा दूरदर्शी प्रवृत्ति का था इल्तुतमिश, क्योंकि उसे पता था कि अभी भारत में शुरुआत हुई है तुर्की राजवंश की, अभी भारत की जनता खुद तुर्की राजवंश को नहीं पहचानती, राजा को नहीं पहचानती। अब अगर वो मंगबर्नी को पनाह दे देगा तो चंगेज़ खान उस पर आक्रमण करेगा और अभी उनके पास इतनी आर्मी नहीं है कि वो चंगेज़ खान से लोहा ले सकें। इसी वजह से चंगेज़ खान के आक्रमणों को हटाने के लिए, दूर करने के लिए उसने मंगबर्नी को पनाह देने से मना कर दिया।
इल्तुतमिश के शासनकाल में ही पहली बार Delhi Sultanate शब्द सामने आता है, क्योंकि अब उसने अपनी राजधानी Delhi बना लिया। लाहौर से राजधानी को परिवर्तित करके उसने अपनी राजधानी Delhi कर ली और इस तरीके से Delhi Sultanate जो शब्द हम लोग डिस्कस कर रहे हैं उसका उद्गम हुआ, उसका ओरिजिन हुआ। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है कि मध्यकालीन इतिहास में पहली बार Delhi को राजधानी किसने बनाया? वो था इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने बहुत ही अच्छे कार्य किए। इल्तुतमिश ने भारत का पहला मकबरा भी बनवाया जो कि Delhi में है। उसके पुत्र नासिरुद्दीन महमूद का मकबरा है ये Delhi में। ये भारत का पहला मकबरा माना जाता है। उसने इल्तुतमिश का उसने कुतुब मीनार का निर्माण कार्य पूरा करवाया। 1236 में इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाती है। इल्तुतमिश की मृत्यु हो जाने के बाद तुर्कान चहलगानी, जिसे चालीसा भी कहा जाता था, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल प्ले करने लगती है भारतीय राजनीति में, कूटनीति में, और वो किंग मेकर का रोल प्ले करने लगती है और अब जिसे चाहती थी उसे राजा बनाती थी, जिसे चाहती थी उसे हटा देती थी। तो इस प्रकार से अब तुर्कान चहलगानी ने इल्तुतमिश के पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज़ को अगला शासक घोषित कर दिया। रुकनुद्दीन फिरोज़ केवल नाम मात्र का ही शासक माना जाता है, उसके पीछे से चालीसा ही मेन रोल प्ले कर रही थी, राज पर शासन कर रही थी। इस वजह से Delhi की जनता रुकनुद्दीन फिरोज़ से बहुत ज़्यादा परेशान हो गई और Delhi की जनता ने रुकनुद्दीन फिरोज़ को उसके पद से हटा दिया और इल्तुतमिश की बेटी रज़िया को सुल्तान घोषित कर दिया गया। रज़िया सुल्तान भारत की पहली महिला सुल्तान थी जो जनता के द्वारा चुनी गई थी। उसने ना तो स्वयं को सुल्तान घोषित किया था, ना इल्तुतमिश ने उसको सुल्तान बनाया था, ना चालीसा ने उसको सुल्तान घोषित किया था। वो Delhi की जनता के द्वारा चुनी गई महिला थी, शासिका थी। इस वजह से भारत की पहली लोकतांत्रिक रूप से चुनी हुई महिला शासक रजिया सुल्तान मानी जाती है।
रजिया सुल्तान का शासनकाल बहुत लंबा नहीं रहा, मात्र चार वर्ष का ही शासनकाल रहा, लेकिन इन चार वर्षों में उसने बहुत बड़े बड़े कार्य किए। एल्फिंस्टन नामक एक इतिहासकार हैं, वो कहते हैं कि रजिया अगर महिला ना होती तो अपने समय के मुस्लिम शासकों में सबसे प्रभावशाली शासक के रूप में उसकी गिनती की जाती। महिला होने के कारण ही उसका बहुत ही कम समय का शासनकाल रहा। खैर, जो भी रहा हो, रजिया सुल्तान इल्तुतमिश भी चाहता था कि उसके बाद उसका वंशज रजिया सुल्तान के रूप में ही हो, परंतु ये हो न सका। चहलगानी ने रुकनुद्दीन फिरोज़ को अगला शासक घोषित किया और उसको हटा करके दिल्ली की जनता ने रजिया को सुल्तान घोषित किया। रजिया दरबार में आने लगी कुबा और कुलाह पहन करके, कुबा और कुलाह पहन करके वो दरबार में चहलगानी को आदेश देने लगी। चालीस तुर्की कट्टरवादी मुस्लिम शासक, मुस्लिम सरदार ये बर्दाश्त नहीं कर सके कि उनके ऊपर एक महिला का शासन हो और इस वजह से वो रज़िया को उसके पद से हटाने के लिए षड्यंत्र करने लगे, षड्यंत्र रचने लगे। उस समय मध्यकालीन प्रशासनिक व्यवस्था इसके द्वारा, रज़िया के द्वारा बहुत ही ज़्यादा सुचारू रूप से चलाई जाने लगी। उसने घोड़ों के आधार पर नए नए पदों का सृजन किया। घोड़ों के आधार पर जिसके पास दस घोड़े होते थे उसे अमीर नाम दिया गया, जिसके पास सौ घोड़े होते थे उसे मलिक नाम दिया गया, जिसके पास हज़ार घोड़े होते थे उसे बख्शी नाम दिया गया और जिसके पास दस हज़ार घोड़े होते थे उसे खान नाम दिया गया। तो ये सब पद हुआ करते थे मध्यकालीन इतिहास में, जो अब जाकर के मुस्लिम्स में कास्ट बन गई हैं, संप्रदाय बन गए हैं। रज़िया सुल्तान के समय ये सब पद बहुत ही ज़्यादा फ्लरिश थे, बहुत ही अच्छा कार्य कर रहे थे। घोड़ों के आधार पर ये पदों का विभाजन किया गया था। उस समय रज़िया ने अबीसीनिया, जिसे आजकल इथियोपिया कहते हैं, अबीसीनिया इथियोपिया से एक हबशी भारत आया, जिसे जलालुद्दीन याकूत के नाम से जाना जाता है। जलालुद्दीन याकूत को रज़िया ने अमीर ए आखूर का पद दे दिया। अमीर ए आखूर। घोड़े उस समय बहुत ही बड़ी एंटिटी माने जाते थे, बहुत बड़ी प्रॉपर्टी माने जाते थे और घोड़े जहाँ पर रहते थे उसे अस्तबल या स्टेबल कहा जाता था।
तो अमीर अखूर उस अस्तबल का अधिकारी होता था जहाँ पर घोड़े रहते थे। तो इस वजह से ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट मानी जाती थी अमीर आखूर। रज़िया सुल्तान ने अमीर आखूर का पद दे दिया याकूत को, जिसकी वजह से चहलगानी को अब एक मौका मिल गया रज़िया के खिलाफ खड़े होने का। उसने पूछा रज़िया से कि किस आधार पर एक विदेशी को उसने इतना महत्वपूर्ण पद दे दिया भारत में, जिसकी वजह से रज़िया को भटिंडा भटिंडा का नाम मध्यकालीन इतिहास में तबर हिंद मिलता है। तबर हिंद के शासक अल्तुनिया से निकाह करना पड़ा। अल्तुनिया से निकाह करके अब रज़िया अल्तुनिया के साथ भटिंडा में ही रहने लगी। इधर चहलगानी के 40 तुर्की सरदारों ने रज़िया के भाई बहराम शाह को Delhi में अगला सुल्तान घोषित कर दिया। जब रज़िया को यह बात पता चली कि उसकी जगह अब बहराम शाह को अगला सुल्तान घोषित कर दिया गया है तो ये बात रज़िया को बहुत बुरी लगी और रज़िया अपने पति अल्तुनिया के साथ भटिंडा की सेना लेकर के Delhi आती है और Delhi में 1240 में अपने भाई के साथ उसकी लड़ाई होती है। इस लड़ाई में बहराम शाह रज़िया की हत्या कर देता है और युद्ध भूमि पर लड़ते रहते रज़िया की मृत्यु हो जाती है। अगला शासक रज़िया के बाद बहराम शाह को घोषित किया जाता है। बहराम शाह केवल नाम का ही शासक था, चहलगानी ही प्रमुख रूप से शासन कर रही थी। बहराम शाह का शासनकाल भी ज़्यादा लंबा नहीं चल पाया, मात्र दो वर्ष का ही शासनकाल था बहराम शाह का। बहराम शाह के शासनकाल में चालीसा बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गई, किंग मेकर का रोल पे प्ले करने लगी। इस वजह से बहराम शाह के शासनकाल में एक और नया पद बनाया गया, जिसे नायब मुमलकात कहा जाता है। नायब मुमलकात का नया पद प्रारंभ हुआ और इस तरीके से अब चहलगानी वज़ीर का काम कर रही थी। ये वज़ीर नायबों को, जो नायब मुमलकात हुआ करते थे, उनको कंट्रोल किया करते थे और एक अब हायरार्की फॉर्म हो गई थी, उत्तराधिकार बन गया था। बहराम शाह केवल नाम मात्र का शासन था, शासक था। प्रमुख रूप से शासक चहलगानी थे। चहलगानी नायबों को आदेश दिया करते थे, इंस्ट्रक्शन दिया करते थे और इस तरीके से अब एक नया प्रशासनिक कार्य प्रारंभ होने लगा था। इधर बहराम शाह जब सर उठाने लगा चाहे चहलगानी के खिलाफ, तो चहलगानी ने उसको भी हटा दिया और उसकी जगह पर उसके भाई अलाउद्दीन मसूद शाह को अगला शासक बनाया गया। अलाउद्दीन मसूद शाह भी चार साल तक ही शासन कर पाया। अलाउद्दीन मसूद शाह या फिर बहराम शाह, ये सब उस समय के मध्यकालीन इतिहास के शासक थे जिनके बारे में मिन्हाज सिराज, हसन निज़ामी और तबरेज़ आलम है जैसे बहुत सारे रिनाउंड ऑथर हैं जिन्होंने अपने पुस्तकों में इन सब शासकों के बारे में कार्य लिखे हैं, इन सब शासकों के बारे में उन्होंने बताया है। अलाउद्दीन मसूद शाह के समय में बलबन को अमीर का पद दिया गया और वो अब मध्यकालीन इतिहास के पहले राजवंश गुलाम वंश में एंट्री लेने के लिए सिद्ध हो पाया, सफल हो पाया। अमीर के रूप में, अमीर के पास केवल दस घोड़े होते थे, एक बहुत छोटा सा वो पद होता था, वो पद उसको दिया गया अलाउद्दीन मसूद शाह के शासनकाल में। अलाउद्दीन मसूद शाह के बाद नासिरुद्दीन महमूद शासक बना। नासिरुद्दीन महमूद 1246 से लेकर के 1265 तक शासक रहता है। इसके बारे में तबकात नासिरी में पता चलता है। तबकात नासिरी जो बुक है ये मिन्हाज सिराज ने लिखी है। नासिरुद्दीन महमूद ने बलबन को उलूग खान की उपाधि दी। उलूग खान, उलूग खान का मतलब होता है कि सबसे बड़ा पद होता था खान का, जिसके पास दस हज़ार घोड़े हुआ करते थे। दस हज़ार घोड़े होने के साथ ही साथ वो सबसे बड़ा अधिकारी माना जाता था। उलूग खान का मतलब होता था कि खानों का खान, खान से भी बड़ा पद उलूग खान के नाम से बलबन ने, बलबन को दिया नासिरुद्दीन महमूद ने। और यहीं पर बलबन जो है नायब मुमलकात के नाम से जाना जाने लगा। नायब मुमलकात के नाम से उसे जाना जाने लगा। अब वो वज़ीर के रूप में शासन करने लगा। लगभग अगर आप देखो 1206 से लेकर के 1290 तक चौरासी वर्षों का इतिहास है गुलाम वंश का। इन चौरासी वर्षों के इतिहास में 40 वर्ष केवल और केवल एक ही नाम दिखाई देता है और वो नाम है बलबन का। 20 वर्ष नासिरुद्दीन महमूद के वजीर के रूप में और 20 वर्ष खुद सुल्तान के रूप में। इस वजह से गुलाम वंश का सबसे प्रभावशाली शासक माना जाता है बलबन को।
नासिरुद्दीन महमूद की मृत्यु के बाद अब अगला शासक बनता है बलबन। बलबन का शासनकाल 1265 से लेकर के बारह सौ सत्तासी ईस्वी तक माना जाता है। 1265 से बारह सौ सत्तासी इस तरीके से खुद शासक के रूप में उसने 20 साल काम किया और फिर इसके अतिरिक्त उसने 1200, इससे पहले जो नासिर महमूद का कार्यकाल था उसमें उसने 20 वर्ष वज़ीर के रूप में कार्य किया और वो रोज़ वो ऐसा शासक था जो गुलाम वंश के सबसे प्रभावशाली व्यक्तित्व के रूप में जाना जाता है। बलबन ने अपने आर्मी को, अपनी सेना को सुगठित किया। बलबन ने एक सैन्य विभाग बनाया। इस सैन्य विभाग का नाम रखा दीवान आरिज। दीवान आरिज। और अगर सैन्य विभाग है तो सैन्य विभाग को सूचना देने के लिए एक गुप्तचर विभाग भी होना चाहिए। तो गुप्तचर विभाग के रूप में उसने भारत का पहला इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट दीवान बारिद की स्थापना की। दीवान बारिद की स्थापना की बलबन ने। अब बलबन शासक तो बन गया था नासिरुद्दीन महमूद के बाद, लेकिन अभी भी तुर्कान चालीसा उसके खिलाफ सर उठा रही थी, उसके खिलाफ विद्रोह भड़का रही थी। तो इस वजह से अब बलबन को ये समझ में आ गया था कि जब तक चहलगानी रहेगी प्रशासक के रूप में तब तक वो सही तरीके से कार्य नहीं कर पाएगा। तो उसने शासक बनते ही सबसे पहला काम ये किया कि चहलगानी ही समाप्त कर दिया। ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। और इस तरीके से उसने अपने आप को, चहलगानी को समाप्त कर दिया और चहलगानी को समाप्त करने के बाद अपने आप को ईश्वर का भेजा हुआ दूत घोषित किया। ईश्वर का भेजा हुआ दूत कहलाता है तारीख खुदाई नाम से उसने अपने आप को घोषित करना शुरू किया और एक नई उपाधि धारण की अफरासियाब के नाम से। अफरासियाब। अफरासियाब ईश्वर का भेजा हुआ दूत कहलाता है और ये जो राजत्व सिद्धांत था, इस राजत्व सिद्धांत का नाम तारीख खुदाई उसने रखा और इस तरीके से वो ईश्वर के पैगंबर के बाद सबसे बड़े शासक के रूप में जाना जाने लगा। उसने बलबन ने ईरानी कस्टम्स को भी भारतीय प्रशासनिक व्यवस्था में इंट्रोड्यूस किया। ये ईरानी परंपरा सिजदा और पैबोस जानी जाती हैं। सिजदा और पैबोस। सिजदा और पैबोस ये दोनों ईरानी कस्टम्स हुआ करते थे, जिन्हें भारत में प्रशासनिक रूप से बलबन ने इंट्रोड्यूस किया और ये बहुत बाद तक मध्यकालीन इतिहास में चलता रहा। आप देखते होंगे टीवी में या कहीं मूवी वूवी पर, जब भी लोग शासक के दरबार में एंट्री लेते थे तो वो झुक करके सलाम करते थे। पूरा 180 डिग्री पर ज़मीन पर लेट करके जो प्रणाम किया जाता है दंडवत, उसे सिजदा कहा जाता था। तो ये सिजदा की प्रथा ईरानी प्रथा थी जिसे बलबन ने भारत में इंट्रोड्यूस किया। और सिजदा करने के बाद वो शासक के पैरों को चूमता था। शासक के पैरों को चूमना पैबोसी कहलाता है। तो ये सिजदा और पैबोस नाम की ईरानी प्रथाएँ बलबन ने प्रारंभ की भारत में, जिसे फिर बाद में शाहजहां ने हटाया। तो याद रखिएगा, क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि ये प्रथाएँ किसने प्रारंभ की, ये प्रथाएँ किसने हटाई। खैर, आप लोग मध्यकालीन इतिहास को बहुत ही कम पढ़े हैं, इसी वजह से आप लोग इतने आंसर नहीं दे पा रहे। अगर हम आपसे क्वेश्चन पूछें कि ये बताइए, बलबन ने कौन सी नीति प्रारंभ की थी? बलबन की जो शासन व्यवस्था में प्रशासनिक नीति थी वो किस प्रकार की नीति के नाम से जानी जाती है, बताइए, जल्दी बताइए।
Very good, Maryam Fatima ने आंसर दिया है रक्त एवं लौह की नीति। Very good. Blood and iron policy की शुरुआत बलबन के द्वारा की गई। रक्त एवं लौह की नीति बलबन ने प्रारंभ की थी, जिसे फिर बाद में आधुनिक विश्व के आधुनिक इतिहास में बिस्मार्क ने भी आगे फर्दर कंटिन्यू किया। इसी वजह से बलबन को इंडियन बिस्मार्क भी, भारतीय बिस्मार्क भी कहा जाता है। बलबन के समय काफ़ी लोग विद्रोह का सर उठा रहे थे। बारह सौ सत्तासी में बलबन की मृत्यु हो गई। बलबन की मृत्यु हो जाने के बाद कैकूबाद अगला शासक बनता है। कैकूबाद एक बहुत ही ज़्यादा आराम पसंद शासक था। उसका इतना ज़्यादा शासन कार्य में मन नहीं लगता था, वो भोग विलास में ही जीवन व्यतीत करता था। इसके अतिरिक्त उसे लकवा या पैरालिटिक अटैक भी पड़ गया, जिसकी वजह से उसी के ही मलिक, उसी के ही मलिक जलालुद्दीन ने उसकी हत्या कर दी। और जलालुद्दीन ने उसकी हत्या करके गुलाम वंश का अंत कर दिया और गुलाम वंश का अंत करके अब मध्यकालीन इतिहास के Delhi Sultanate में एक नया राजवंश का उदय हुआ, जिसे कहा जाता है खिलजी वंश। इसे खिलजी क्रांति भी कहा जाता है। खिलजी क्रांति एक नया राजवंश प्रारंभ करने के रूप में नहीं जानी जाती। वैसे खिलजी वंश के भी जितने सारे शासक थे वो सब तुर्की राजवंश से ही बिलोंग करते हैं। खिलजी शासक सबसे पहला शासक माना जाता है जलालुद्दीन खिलजी को। जलालुद्दीन खिलजी कैकुबाद के द्वारा नायब मुमलकात घोषित किया गया था। नायब मुमलकात बनाया गया था कैकुबाद के द्वारा और इस पद पर रहते हुए कैकुबाद की उसने हत्या की और एक नए राजवंश की नींव रखी जिसे खिलजी वंश कहा जाता है, खिलजी क्रांति। काफ़ी अधिक उम्र में वो शासक बना था, इसी वजह से उसमें युद्ध और युद्ध कला कौशल उतना नहीं था। फिर भी उसने साम्राज्य विस्तार के लिए कुछ कदम उठाए, जैसे मध्यकालीन इतिहास के Delhi Sultanate में वो पहला ऐसा शासक था जिसने दक्षिण की ओर युद्ध किया। दक्षिण में दक्षिण में उसने रुद्र प्रताप देव शासक हुआ करते थे, उनको हराया। ये देवगिरी के शासक थे, उनको हराया। जलालुद्दीन खिलजी ने अपने भतीजे अलाउद्दीन खिलजी को कड़ा एक रियासत थी यहाँ उत्तर प्रदेश में, एटा के पास यमुना नदी के किनारे एक जगह है कड़ा। कड़ा का सूबेदार नियुक्त किया। वहाँ पर होने वाले विद्रोहों को, मंगोल विद्रोहों को अलाउद्दीन खिलजी ने समाप्त किया, जिसकी वजह से जलालुद्दीन खिलजी अपने भतीजे अलाउद्दीन खिलजी से बहुत ज़्यादा प्रसन्न हुआ और इसी खुशी में वो जलालुद्दीन खिलजी अलाउद्दीन से मिलने के लिए कड़ा आता है और कड़ा में आकर के वो अलाउद्दीन खिलजी से मिलता है। अलाउद्दीन खिलजी अपने चाचा को शाम के समय यमुना नदी की सैर कराने के लिए एक नाव में ले जाता है। उस नाव में केवल दो ही व्यक्ति थे, अलाउद्दीन और जलालुद्दीन। अलाउद्दीन खिलजी ने छुरा निकाल करके अपने चाचा की वहीं पर हत्या कर दी और वापस लौट करके उसने Delhi में उसके सभी जितने भी पुत्र और वंशज थे उन सबकी हत्या करके स्वयं को अगला सुल्तान घोषित किया। अलाउद्दीन खिलजी का शासनकाल बारह सौ पचानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक माना जाता है।
खिलजी वंश में सबसे अधिक शासन करने वाला शासक माना जाता है अलाउद्दीन खिलजी। इसका बचपन का नाम अली गुरशास्प था। इसने इतना बड़ा साम्राज्य स्थापित किया कि ये अपने आप को दूसरा सिकंदर समझने लगा और दूसरा सिकंदर समझने के कारण इसने अपने आप को सिकंदर सानी का टाइटल भी दिया। इतनी बड़ी एम्पायर, इतना बड़ा शासन स्थापित करने के पीछे उसका लॉजिक ये था कि एक बड़ी सेना की आवश्यकता होनी चाहिए। एक बड़ी सेना ही एक बड़े साम्राज्य को जिता सकती है। अलाउद्दीन खिलजी से पहले जितने शासक हुआ करते थे वो अपनी सेना को कोई वेतन, कोई सैलरी नहीं देते थे। युद्ध में लीटा, लूटा हुआ जो भी सामान होता था वही उनका बाउंटी, उनके जीवन की आधारशिला होती थी। तो इस वजह से लोग ज़्यादा सेना ज्वाइन नहीं करते थे, आर्मी में आते नहीं थे। लेकिन अगर इतना बड़ा साम्राज्य स्थापित करना है तो एक बड़ी सेना की आवश्यकता होगी और इसी वजह से अलाउद्दीन खिलजी भारत का पहला ऐसा शासक माना जाता है, मुस्लिम शासक, जिसने सेना के सिपाहियों को वेतन देना प्रारंभ किया। सेना के सिपाहियों को वेतन देना प्रारंभ किया। अब इतनी बड़ी सेना को खजाने से वेतन देना होता था और खजाने से वेतन देने के लिए अब खजाने में भी पैसा होना चाहिए। इसीलिए खजाने में पैसा भरने के लिए उसने बाजार नियंत्रण प्रणाली को चालू किया, मार्केट कंट्रोल पॉलिसी इंट्रोड्यूस की। बाजार नियंत्रण प्रणाली जब लग गई, हर चीज़ के दाम फिक्स कर दिए गए और हर चीज़ को खरीदने या बेचने पर कर लिया जाने लगा और ये कर खजाने में जमा होने लगा, खजाने में पैसा आने लगा और ये पैसा सिपाहियों को दिया जाने लगा और इस तरीके से एक बहुत बड़ी सेना खड़ी हुई और इस बहुत बड़ी सेना के द्वारा उसने एक बहुत बड़े एम्पायर को डेवलप किया। अफगानिस्तान से लेकर के दक्षिण में तेलंगाना तक उसने अधिकार कर लिया था। इतना बड़ा साम्राज्य उसने स्थापित किया था। उसने गुजरात में खंबात से मलिक काफूर को जीता और मलिक काफूर को उसने अपना सेनापति बनाया और अपना सेनापति बना करके उसने दक्षिण में सेनापति बना करके मलिक काफूर को भेज दिया। पूरा का पूरा दक्षिण का राज्य, दक्षिण भारत मलिक काफूर ने ही जीत करके उसको दिया है अलाउद्दीन खिलजी को। इसे मलिक काफूर को हज़ार दिनारी का टाइटल भी दिया जाता है। मलिक काफूर ने जब तेलंगाना के शासक प्रताप रुद्रदेव पर आक्रमण किया तो प्रताप रुद्रदेव के पास वो एक प्रताप रुद्रदेव की मूर्ति ले गया। इस मूर्ति में गले पर पट्टा बंधा हुआ था जो ये बताता है कि तुम आत्मसमर्पण कर दो, नहीं तो अटैक होगा, युद्ध होगा। और जब ये मूर्ति उसने देखी तो प्रताप रुद्रदेव ने उसके सामने आत्मसमर्पण कर दिया और तेलंगाना की खदान से निकला हुआ कोहिनूर हीरा भी मलिक काफूर को भेंट कर दिया गया। और पहली बार कोहिनूर हीरा तेलंगाना की खदानों से निकाल करके Delhi Sultanate में अलाउद्दीन खिलजी के दरबार में पहुंचा।
तो दोस्तों, आज हम लोगों ने अभी अलाउद्दीन खिलजी को डिस्कस किया। अलाउद्दीन खिलजी में अभी और भी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। आज इतना ही रखते हैं। मध्यकालीन इतिहास के Delhi Sultanate के प्रथम युग के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं और इसके बारे में आगे भी हम लोग चर्चा करते रहेंगे। आप लोग भी थोड़ा कोऑपरेट, कोऑपरेट करिए, अपने क्वेश्चन पूछिए, अपने आंसर दीजिए। ये सब क्या गुड मॉर्निंग और ये सब करते रहते हैं, थोड़ा सा कुछ आप लोग भी ऐसे मोटिवेट होइए कि हाँ पढ़ाई करनी है। तो आज इतना ही, थैंक यू। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए।